स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का चार चैप्टर चैप्टर नंबर 34, 35, 36 और 37 यानी कि चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस और सैंतीस, इन चारों चैप्टर का कंप्लीट सोल्यूशन होने वाला है। यानी कि जितना भी क्वेश्चन इन चारों चैप्टर से आप लोगों के बुक में पूछे गए हैं वो सारे Subjective questions का आंसर आज के इस वीडियो में कंप्लीट कराने वाली हूँ। और ध्यान रहे कि ये चारों चैप्टर जो है ना वो गज़ल है, दो गज़ल वली दकनी की है और दो गज़ल जो है ना वो रासिख़ अज़ीमाबादी की है, ठीक है। तो चार गज़ल है, यानी कि चार चैप्टर को चार, चार गज़ल को चार चैप्टर बना दिया गया है। दो चैप्टर जो है वली दकनी की और दो चैप्टर रासिख़ अज़ीमाबादी की, ठीक है। और एक बात आप लोगों ने गौर किया होगा कि आज के इस वीडियो में हम लोग 37 चैप्टर तक के Subjective questions answer को कंप्लीट कर लेने वाले हैं, यानी कि इसका जो नेक्स्ट वीडियो होगा वो लास्ट वीडियो होगा ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के Subjective questions का, ठीक है। ये खुशी की बात है। तो मेक श्योर कि आप लोग इसके पहले वाला जितना भी वीडियो अपलोड हुआ है और हर एक चैप्टर का जितना भी क्वेश्चन कराया गया है वो सारे क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कर लिए हों। और आज के इस वीडियो को भी कंप्लीट आप लोगों को देखना है बिना स्किप किए, समझते हुए हर एक क्वेश्चन को कंप्लीट करना है। 37 तक के एक चैप्टर का आज के इस वीडियो में कंप्लीट हो जाने वाला है। इसका जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम लोग बचा जो तीन चैप्टर 38, 39 और 40, 40, अड़तीस, उनतालीस, चालीस, इन तीनों चैप्टर को एक साथ इसके नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे और फिर उसी के साथ ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का Subjective questions का जो सीरीज़ है उसका दी एंड हो जाने वाला है, ठीक है। तो इसका नेक्स्ट वीडियो वो लास्ट वीडियो होगा, तो आप लोग बिल्कुल धैर्य रखें। और उसके बाद से स्टार्ट होगा क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, और वो भी नहीं तो लाइव। आप सभी लोग एक्साइटेड है कि नहीं, कमेंट बॉक्स में लिखकर आप लोगों को बता देना है। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। समझिए कि आज का ये जो वीडियो है ना ये मेगा लास्ट वीडियो है और इसका जो नेक्स्ट वीडियो होगा वो लास्ट वीडियो होगा, ठीक है, फाइनल लास्ट वीडियो। तो स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक कर दें, जितना ज़्यादा हो सके आप लोग को शेयर कर देना है अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के छोटे बड़े भाई बहन हैं, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं, व्हाट्सएप ग्रुप जितने भी है, चारों तरफ शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना है ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। सो मेक श्योर कि आप लोगों ने नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लिया हो, ठीक है। So now without any further delay let's go to start. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन से। सबसे पहले चैप्टर नंबर हम लोग 34 और 35 इन दोनों चैप्टर का क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करेंगे एक साथ, और फिर 36 और 37 इन दोनों चैप्टर का एक साथ कंप्लीट करेंगे। मतलब कि 34 और 35 इन दोनों चैप्टर को मिलाकर ये सारा क्वेश्चन है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, और ये सारे क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करेंगे और फिर 36 और 37। तो देखिए सबसे पहला सवाल है कि पहले शेर में मोहन किसे कहा गया है, यानी कि ये वली दकनी की शेर से वली दकनी की गज़ल, जो दो गज़लें हैं, उसी से ये क्वेश्चन पूछा गया है और कहा गया है कि पहली गज़ल के पहले शेर में मोहन किसे कहा गया है? तो पहले शेर में मोहन जो है ना, वली दकनी महबूब को कहते हैं, अपने महबूब को कहते हैं मोहन। अगर बाहर अब्स के घर से मोहन एक कदम निकले, यानी कि अगर मेरा महबूब जो है ना घर से एक कदम बाहर निकल जाए तो देखने वालों का तांता लग जाए। ठीक है, दूसरा सवाल है कि हैदराबादी उलमा का पूरा नाम और जाय पैदाइश के मुतालिक क्या बताते हैं? हैदराबादी उलमा जो है ना, वली का पूरा नाम और जाय पैदाइश के मुतालिक क्या बताते हैं आप लोगों को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि हैदराबादी उलमा के मुताबिक वली का पूरा नाम सैयद वली मोहम्मद और मुकाम पैदाइश, यानी कि जिस जगह ये पैदा हुए थे, यानी कि जाय पैदाइश जो है ना वो औरंगाबाद है। ये किसके हिसाब से? तो हैदराबादी उलमा के मुताबिक, हैदराबादी उलमा के हिसाब से, मतलब उन्होंने बताया कि वली दखनी का पूरा नाम क्या है, सैयद वली मोहम्मद, और उनकी पैदाइश औरंगाबाद में हुई थी। लेकिन यहाँ पर गुजराती मुहक्किकीन के हिसाब से देखिए पांचवा सवाल क्या पूछा गया है कि वली का असल नाम और मुकाम पैदाइश गुजराती मुहक्किकीन की नज़र में क्या है? तो गुजराती मुहक्किकीन यानी कि गुजराती रिसर्चर की नज़र में वली का रियल नेम शाह वलीउल्लाह और मुकाम पैदाइश यानी कि जिस जगह ये पैदा हुए थे वो है अहमदाबाद। तो ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। देखिए अगला सवाल कि तारीख़ अदब में वली किसके दरमियान एक पुल की तरह दिखाई देते हैं? ये तो मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई आप यूँ कह सकते हैं कि तो तारीख़ अदब में वली शुमाल और जुनूब के दरमियान एक पुल की तरह दिखाई देते हैं, याद रखिएगा शुमाल और जुनूब के दरमियान यानी कि शुमाल उत्तर और दक्षिण के बीच एक ये पुल की तरह दिखाई देते हैं, क्योंकि इन्हीं के वजह से जो उर्दू शायरी है वो जुनूब से शुमाल तक पहुँची थी। ठीक है, चौथा क्वेश्चन है कि दूसरी गज़ल के पहले शेर के मुताबिक शायर का दिल जो कि जोगी बन चुका है वो कहाँ का बासी है? तो दूसरी गज़ल के पहले शेर के मुताबिक शायर का दिल जो है ना वो शायर का दिल जो जोगी बन चुका है वो कहाँ का बासी है? तो काशी का बासी है। ठीक है, यानी कि उनका जो जोगी दिल है वो काशी में ही बसता है, काशी का ही बासी है। ठीक है, पांचवा सवाल ये तो मैं आप लोगों को पढ़कर बताई। छठा क्वेश्चन कि पी के बैराग के मानी बताएं, तो पी के बैराग का मानी होता है महबूब का संन्यास ले लेना। सातवां सवाल है कि हूरों में किसके मुख की शोहरत है? तो हूरों में शायर के महबूब की मुख की शोहरत है। आठवां क्वेश्चन की शामिल निसाब गज़लों से दो दकनी अल्फाज दर्ज कीजिए, यानी कि वली दकनी का जो अल्फाज है, जो वो अपनी शेर शायरी में जो लफ्ज़ यूज़ करते हैं वो लफ्ज़ आप लोग को बताना है। तो पहला है नज़ुक और दूसरा है सनासी, ये दकनी अल्फाज हैं। और यहाँ पर सॉरी मैं बोल दी थी मुख्तसर सवालात, ये मुख्तसर सवालात नहीं है, मुख्तसर तरीन सवालात हैं, यानी कि वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, और उसके बाद से शॉर्ट टाइप क्वेश्चन करेंगे हम लोग, यानी कि मुख्तसर सवालात, मुख्तसर तरीन सवालात भी करा दी, यानी कि वेरी शॉर्ट टाइप भी करा दी, और शॉर्ट टाइप भी करेंगे लोग और लॉन्ग टाइप भी करेंगे। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वली ने शुमाल हिंदुस्तान के शुरा को किस तरफ राग़िब किया है, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो रेख्ता गोई की तरफ राग़िब किया है। अगला क्वेश्चन कि रश्क ची से आप क्या समझते हैं? तो रश्क ची से मुराद चीन के महबूब की खूबसूरती की मिसाल है, ठीक है। ग्यारहवां क्वेश्चन कि वली किसके शागिर्द ने, वली के किस शागिर्द ने दीवान वली का मखतूता किस सन में लिखा? तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि वली के एक शागिर्द रहते हैं जिनका नाम है सनाउल्लाह ने दीवान वली का एक मखतूता सत्रह सौ पच्चीस ईस्वी में लिखा था, ठीक है। ये याद रखिएगा, ये भी इम्पोर्टेंट है। ये वली दकनी के शागिर्द रहते हैं सनाउल्लाह। तो ये हो गया मुख्तसर तरीन सवालात यानी कि वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल है कि वली की ज़ुबान पूरे मुल्क के लिए कैसे काबिल कबूल बन गई, यानी कि पूरे मुल्क पूरे देश के लिए कैसे काबिल कबूल बन गई, ये आप लोगों को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि वली की ज़ुबान पूरे मुल्क में इसलिए काबिल कबूल हो गई कि उन्होंने शुमाली हिंद के शुरा को रेख्ता गोई की तरफ राग़िब किया। इसके लिए उन्होंने दिल्ली का दोबारा सफ़र किया और कई महीनों में क़याम करके मुख्तलिफ़ शुरा को जमा किया और ज़ुबान के मामले में उनके मानवी उस्ताद की हैसियत से खिदमात अंजाम देते रहे। इसी ज़माने में दिल्ली के इसी ज़माने में वली के सॉरी वली के शायरी में वली की शायरी में दखनी रिवायत अपने उरूज पर पहुंच गई। फिर रफ्ता रफ्ता वली ने अपने शायरी को दखनी असरात से बहुत हद तक महफूज कर लिया और इस तरह उनकी ज़ुबान पूरे मुल्क के लिए काबिल कबूल बन गई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि वली की शायरी की दो खूबियों को वाज़ेह कीजिए। यहाँ पर दो खूबी, दो विशेषताएं बतानी है वली दखनी की शायरी की। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि वली की शायरी की पहली खूबी यह है कि उनकी शायरी में नादिर तशबीहात और इस्तिआरात का इस्तेमाल हुआ है। ज़ुबान की सतह पर वली के यहाँ हैरत अंगेज़ सादगी और सफाई देखी जाती है। वली के बाद अशार बिल्कुल मौजूदा ज़माने के मालूम होते हैं। वली की शायरी की दूसरी खूबी यह है कि उनमें हिंदुस्तानियत का बहुत ज़्यादा असर है। उनके यहाँ जो अल्फाज मिलते हैं वो ज़्यादातर हिंद आर्याई होते हैं। तो ये दो खूबी थी वली दखनी की शायरी की। पहली खूबी क्या थी कि उन्होंने अपने शायरी में तस्बीहात और इस्तिआरात का इस्तेमाल किया है, मतलब कि इशारा करके जो है ना उन्होंने किसी चीज़ को किसी चीज़ से तशबीह दी है, इशारा करके इशारे इशारे में बातें कहे हैं और तंज़ कसे हैं। और उसके बाद से दूसरी खूबी ये है कि उनकी शायरी में हिंदुस्तानियत का बहुत ज़्यादा असर दिखाई देता है, यानी कि वो अपने शायरी में जो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं वो ज़्यादातर हिंद आर्याई होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल है कि वली ने शामिल निसाब दूसरी गज़ल के पहले शेर में कूचा यार और अपने दिल के बारे में क्या कहा है। तो दूसरी गज़ल में देखते हैं, वली ने शामिल निसाब दूसरी गज़ल के पहले शेर में कूचा यार के बारे में कहा है कि उनके महबूब का कूचा ठीक काशी के शहर की तरह है, यानी कि उनके महबूब की जो गली है वो ठीक काशी शहर की तरह है। और अपने दिल के बारे में कहा है कि जोगी का दिल यानी कि शायर का दिल काशी में ही बसता है, यानी कि जिस तरह काशी एक पवित्र स्थल है उसी तरीके से इन्होंने अपने महबूब की गली को कहा है कि मेरी महबूब, मेरा महबूब का गली भी क्या है, काशी की तरह ही है।
और मेरा जो दिल जोगी बन चुका है वो वहीं का बासी है, मेरा मतलब कि वही मेरा दिल बसता है। यानी जिस तरह शहर का काशी हिंदू हिंदुओं की मजहबी अकीदत का मरकज़ है, उसी तरह शायर के दिल के लिए काशी उसके महबूब की यादों का मरकज़ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चौथा सवाल है कि वली की गज़लों में मिसालों के इस्तेमाल की क्या शक्ल है। तो वली की गज़लों में मिसालों के इस्तेमाल का मामला दीगर शुअरा की बनिस्बत मुनफ़रद है। उनकी गज़लों की एक ख़ास बात यह है कि वो अपनी गज़लों में अपने गज़लों में दुराज़कार मिसालों के इस्तेमाल करने से परहेज़ करते हैं। वह आम तौर से अपनी गज़लों के लिए मिसालें फ़ारसी शायरी की रिवायतों से अख़ज़ करते हैं। यही वजह है कि वली अपने तसव्वुर इश्क के ज़रिए तसव्वुफ़ की रिवायत को मौज़ूआत की वसाअत के साथ उर्दू शायरी के दामन में एक ख़ास मुकाम अता किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल कि वली की हालात ज़िंदगी पर अपनी वाकफ़ियत का इजहार कीजिए, यानी कि वली की हालात ज़िंदगी के बारे में लंबा चौड़ा लॉन्ग में लिख देना है आप लोगों को, क्योंकि ये लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है ही है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि वली दखनी का शुमार उर्दू के कदीम शुअरा में होता है, जिसके नाम वतन और सन पैदाइश व सन वफ़ात के बारे में तज़किरा निगारों के दरमियान सख्त इख्तलाफ़ है। यानी कि इनके बारे में सही तरीके से मालूम नहीं चल पाया है कि इनकी पैदाइश कहाँ हुई वाकई में और इनका रियल नेम क्या है, लेकिन ये मशहूर है वली दखनी के नाम से। उर्दू तहकीक के तरक्की याफ्ता मेमारों के बावजूद इस सिलसिले में आज तक कोई हतमी फ़ैसला नहीं हो सका है, न ही अब तक वली दखनी के तफसीली हालात मालूम हो सके हैं। वली की ज़िंदगी की तफसीलात के बारे में मुख्तलिफ़ तज़किरा निगारों की बयानात आपस में मुतज़ाद हैं। गुजराती मुहक़्क़िक़ीन और तज़किरा निगारों के मुताबिक वली का पूरा नाम शाह वलीउल्लाह और अहमदाबाद जाए पैदाइश है। वली ने मदरसा हिदायत बख्श में शेख नूरुद्दीन से तालीम पाई और सत्रह सौ सात में वफ़ात पाई, लेकिन हैदराबादी उलमा के ख़याल में वली का असल नाम सैयद वली मोहम्मद और मुकाम पैदाइश औरंगाबाद है। और मदरसा हिदायत बख्श की तालीम उस्ताद के नाम और तारीख़ वफ़ात के बारे में हैदराबादी उलमा भी मुत्तफ़िक़ हैं। लेकिन मुख्तलिफ़ तज़किरा निगारों की राय पर गौर करने के बाद जो हक़ाइक़ सामने आते हैं वह यह है कि वली का पूरा नाम वली मोहम्मद था, उसकी जाय पैदाइश व वफ़ात औरंगाबाद है। वली दखनी ने मदरसा हिदायत बख्श में तालीम पाई थी, मगर उसे गुजरात से भी दिलचस्पी थी, जिसका इजहार वली के कई अशार से भी होता है। गुजरात के शोहरत सूरत के बारे में वली ने एक मसनवी भी लिखा है। वो अपनी ज़ुबान दखनी बताते हैं। दखनी ज़ुबान में शेर सब लोगा कहीं है ए वली, लेकिन नहीं बोला कोई एक शेर खुशतर ज़मीं फ़हम। ठीक है, तो ये जो है ना, ये वली की ही शायरी है। मतलब कि यहाँ पर बताया गया है कि अलग अलग लोगों ने वली दखनी के बारे में अलग अलग बताया, लेकिन मतलब रिसर्च से पता चला है, सभी लोगों की बातों को सुनते हुए, मुख्तलिफ़ राय को सुनते हुए लास्ट में यही एक बात निकल कर सामने आई है, यही साबित हुआ है कि वली का पूरा नाम वली मोहम्मद था और उनकी जाय पैदाइश यानी कि जहाँ पर वो पैदा हुए थे और जहाँ उनकी वफ़ात हुई वो औरंगाबाद है और उन्होंने मदरसा हिदायत बख्श में तालीम हासिल की थी और उनको गुजरात से भी दिलचस्पी थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वली एक सयाह सिफत आदमी थे। उन्होंने अपने दोस्त सैयद अबुल माली के साथ दिल्ली का सफ़र किया था और बाज़ तज़किरों के मुताबिक उसकी मुलाकात शाह सदुल्लाह गुलशन से भी हुई थी। तज़किरा गुलशन गुफ्तार के मुताबिक वली ने हज बैतुल्लाह भी किया था और मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत से शर्फयाब भी हुए थे। वली के एक शागिर्द सनाउल्लाह ने दीवान वली का एक मखतूता सत्रह सौ पच्चीस ईस्वी में लिखा था। डॉक्टर जली जमील जालबी के अपनी तहकीक से साबित होता है, यानी कि डॉक्टर जमील जालबी ने अपनी तहकीक से साबित किया है कि वली का इंतकाल सत्रह सौ बीस ईस्वी में हुआ। ठीक है, लेकिन अगर ऑप्शन में सत्रह सौ बीस देता है तो सत्रह सौ बीस आप लोग टिक कर दीजिएगा, ऑब्जेक्टिव की बात कर रही हूँ। और अगर सत्रह सौ सात देता है तो आप लोग सत्रह सौ सात भी टिक कर दीजिएगा। चलिए यहाँ तक तो हो गया चैप्टर नंबर थर्टी फोर और थर्टी फाइव, दोनों चैप्टर का क्वेश्चन आंसर कंप्लीट। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है फिर से चैप्टर नंबर थर्टी सिक्स और थर्टी सेवन, इन दोनों चैप्टर का क्वेश्चन आंसर मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन भी मैं रख दी हूँ इसमें। और सबसे पहला सवाल है कि रासिख का पूरा नाम क्या है, यानी कि रासिख अज़ीमाबादी की जो दोनों गज़लें हैं उनसे ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो सबसे पहले रासिख के बारे में पूछा गया है कि रासिख का पूरा नाम, तो इनका पूरा नाम शेख ग़ुलाम अली था। रासिख कब और कहाँ पैदा हुए, तो रासिख अज़ीमाबाद में ये पैदा हुए थे सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। और रासिख किसके शागिर्द थे, तो याद रखिएगा मीर तकी मीर के, ये बड़ा ही फेमस क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मीर की शागिर्दी पर कौन फ़ख्र करता था, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो मीर की शागिर्दी पर रासिख फ़ख्र करते थे। ठीक है, रासिख ने खसूसन किस किस सिन्फ में तबा आजमाई की, तो रासिख ने खसूसन गज़लें, कसायद, रुबाइयात और मसनवियात में तबा आजमाई की थी, यानी कि गज़ल के अलावा कसीदा भी लिखे थे, रुबाइयात भी लिखे थे और मसनवियात भी लिखे थे। रुख़ यार के काबिल कौन है, तो रुख़ यार के काबिल दिल का आईना होता है, जिसके दिल का आईना जितना ही ज़्यादा साफ़ होता है, समझिए कि उसका जो महबूब है उसके दिल के आईने में अपने चेहरे को अच्छे से देख सकता है। मतलब ये शायर के मुताबिक कहा गया है उनकी गज़ल में। ठीक है, फ़लक किसके इशारे पर ईज़ा पहुंचाने लगा, तो फ़लक माशूक के इशारे पर ईज़ा पहुंचाने लगा। दिल क्यों डूबा जा रहा था, तो इश्क की बीमारी में दिल डूबा जा रहा था। ठीक है, अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात, यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। और सबसे पहला सवाल है कि रासिख अज़ीमाबादी ने किन किन शायरों से इस्लाह ली, तो जवाब में लिखा गया है कि रासिख रासिख अज़ीमाबादी ने यूँ तो कई शुरा से अपने कलाम में इस्लाह ली, लेकिन दो उस्ताद शुरा के नाम ख़ास तौर से काबिल ज़िक्र हैं, जिनमें एक मिर्ज़ा मोहम्मद फ़िदवी हैं, जिनसे रासिख अज़ीमाबादी ने इब्तिदाई शायरी में इस्लाह लिया था। फिर आगे चलकर बादशाह गज़ल जो मीर तकी, मीर तकी को क्या कहा जाता है, बादशाह गज़ल कहा जाता है, गज़ल का बादशाह।
तो बादशाह गज़ल मीर तकी मीर की शागिर्दी रासिख अज़ीमाबादी ने इख्तियार कर ली और मीर की शागिर्दी पर रासिख अली, रासिख अज़ीमाबादी को फ़ख्र होता था। यानी कि फ़ख्र किया करते थे रासिख अज़ीमाबादी मीर तकी मीर की शा मतलब मीर तकी मीर की शागिर्दी रासिख अज़ीमाबादी ने इख्तियार की और मीर की शागिर्दी पर रासिख अज़ीमाबादी को फ़ख्र था। ठीक है, यानी कि वो इतने अच्छे टीचर हैं और अपने शागिर्दों को इतने अच्छे तरीके से पढ़ाते हैं तो उनकी शागिर्दी पर बहुत ही फ़ख्र था उन्हें। ठीक है, दूसरा सवाल है कि राशिक को किस किस सिन्फ़ से ख़ास शगुफ़ था? तो रासिख अज़ीमाबादी ने एक शायर की हैसियत में मुख्तलिफ़ असनाफ़ शायरी पर तबा आज़माई की, जैसे गज़लें, कसायद, रुबाइयात, मदह क़तात, मसनवियात, मुखम्मसात और वासूख़त शामिल हैं। लेकिन जिन दो असनाफ़ शायरी में रासिख की ख़ुसूसी दिलचस्पी थी वह गज़ल और मसनवी है, जिसकी वजह से रासिख को मकबूलियत हासिल हुई। यानी कि ये जो दोनों सिन्फ़ है, गज़ल और मसनवी, इनसे ख़ास शगुफ़ था रासिख अज़ीमाबादी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मीर की तरबियत का रासिख पर क्या असर हुआ? तो जवाब में लिखा गया है कि रासिख अज़ीमाबादी को मीर तकी मीर जैसे खुदाए सुखन शायर से शागिर्दी का शर्फ़ हासिल था। कहा जाता है कि रासिख ने मीर की सरपरस्ती में कुछ अरसा गुजारा भी था। मीर तकी मीर की तरबियत का रासिख की शख्सियत पर इतना अच्छा असर हुआ कि उनकी शायरी में असातिज़ा जैसी पुख्तगी आ गई और उनकी शायरी पर मीर का रंग व आहंग छाया रहा। ये तो सही बात है कि जैसा आप उस्ताद के साथ रहोगे उन्हीं का रंग उनके ऊपर, आपके ऊपर आएगा। मतलब कि यहाँ पर रासिख अज़ीमाबादी जो है ना, मीर तकी मीर के स्टूडेंट थे और मीर तकी मीर को गज़ल का बादशाह कहा जाता है। तो मीर तकी मीर जैसे ही पुख्तगी और वो रंग व आहंग उनकी शायरी में देखने को मिला रासिख अज़ीमाबादी की शायरी में। अब जैसा टीचर वैसा स्टूडेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि रासिख की मौत कब और कहाँ हुई? तो जवाब में देखिए लिखा गया है कि रासिख बुढ़ापे में तसव्वुफ़ की तरफ माइल हो गए। नामुआफ़िक हालात की शिद्दत के नतीजे में अक्सर बीमार पड़ने लगे थे। आखिरकार अज़ीमाबाद की पटना सिटी के मोहल्ला लोधी कटरा में पैंसठ साल की उम्र में अट्ठारह सौ तेईस ईस्वी में रासिख अज़ीमाबादी का इंतकाल हो गया और मोहल्ला लोधी कटरा में वो दफन किए गए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पांचवा सवाल है कि रासिख का कलाम किस नाम से शाये हुआ? तो रासिख अज़ीमाबादी का कलाम कुल्लियात रासिख के नाम से शाये हुआ, जो उनके वाहिद शेरी सुरमाए के तौर पर आज भी महफूज है। कुल्लियात रासिख में गज़लें, क़सायद, रुबाइयात, मदह क़तात, मसनवियात, मुखम्मसात और वासुख़त वगैरह शामिल हैं। यहाँ तक तो हो गया। अब यहाँ से तवील सवालात स्टार्ट हो रहा है। देखिए, सबसे पहला सवाल है कि रासिख अज़ीमाबादी के अहवाल पर रोशनी डाली है, यानी कि यहाँ पर रासिख अज़ीमाबादी की उनकी हालात ज़िंदगी के बारे में बताना है, उनकी हालात के बारे में लिखना है और ये लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है, यानी कि लॉन्ग आंसर भी आप लोगों को लिखना पड़ेगा। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि रासिख का पूरा नाम शेख ग़ुलाम अली और तखल्लुस रासिख था। जाय पैदाइश अज़ीमाबाद होने के निस्बत से रासिख अज़ीमाबादी के नाम से शेर व अदब की दुनिया में मशहूर हुए और उनकी पैदाइश पटना सिटी के मोहल्ला लोधी कटरा में सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी। रासिख अज़ीमाबादी के वालिद का नाम शेख मोहम्मद फैज़ और उनके आबा अजदाद जो हैं दिल्ली के रहने वाले थे। उनके दादा अज़ीमाबाद आकर मुस्तकिल सकूनत पज़ीर हुए और यहीं रासिख की पैदाइश हुई थी अज़ीमाबाद में ही। और रासिख के तफसीली हालात के बारे में तज़किरा निगार ख़ामोश हैं, उन्होंने कहा है और उन्होंने कहा और कितनी तालीम पाई उसका भी पता नहीं है। ख़ुद रासिख के बाज़ तहरीरें ऐसी हैं जिन जिनके कुछ हालात मालूम हो, जिनसे उनके कुछ हालात मालूम होते हैं। वो अभी सिर्फ़ इस कदर के वह उर्दू, फ़ारसी और फ़न उरूज़ से अच्छी वाकफ़ियत रखते थे। शायरी में उन्होंने पहले मिर्ज़ा मोहम्मद फ़दवी से इस्लाह ली और फिर शहनशाह गज़ल, यानी कि बादशाह गज़ल मीर तकी मीर के शागिर्द होने का शर्फ़ हासिल किया। रासिख अज़ीमाबादी के मुआशी हालत बेहतर कमज़ोर, रासिख अज़ीमाबादी की मुआशी हालत बहुत कमज़ोर थी, यानी कि आर्थिक स्थिति इनकी अच्छी नहीं थी, पैसों की कमी you know तो रासिख अज़ीमाबादी की मुआशी हालत बहुत ही कमज़ोर थी और ज़िंदगी के आखिरी लम्हों तक ये सूरत हाल बाकी रही और इसी वजह से उन्होंने कलकत्ता, लखनऊ और मुर्शिदाबाद का सफ़र तलाश मुआश में किया। लेकिन इस मजबूरी के बावजूद उन्होंने कहीं कोई मुलाजमत नहीं की। बुढ़ापे में तबीयत तसव्वुफ़ की तरफ माइल हो गई थी और रासिख ने फ़न उरूज़ पर एक रिसाला भी लिखा था और कुलियात की शक्ल में उनका एक शहरी सरमाया महफूज है, जिसमें गज़लें, कसायद, रुबाइयात, मदह मसनवियात, मुखम्मसात और वासुकत शामिल है। रासिख की वफ़ात अट्ठारह सौ तीस ईस्वी में अज़ीमाबाद पटना सिटी में हुई और उनकी कब्र पटना सिटी के मोहल्ला लोधी कटरा में है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिसरे को मुकम्मल कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को कुछ लाइन दिए गए हैं, इसको आप लोगों को पूरा करना है, मुकम्मल करना है। काश यूँ तीरा नए आयना दिल होता, तो देखिए यहाँ पर खाली जगह पर आयना दिल होता लिख दिया गया है, बस इसी को पूरा कर देना है। उसी तरीके से यहाँ पर है तर्क लज्जात की लज्जत ना हुई हमको नसीब, यहाँ पर ना हुई हमको नसीब रहेगा, जो कि यहाँ पर आंसर में लिख दिया गया है। उसी तरीके से है यही कह कह के मारा अपने बीमार मोहब्बत को, देखिए यहाँ पर बीमार मोहब्बत लिखा गया है। फलक ऐसा हमारे दर पे एज़ा न था आगे, ठीक है, तो लास्ट में ये रहेगा दर पे ईज़ा न था आगे। और पांचवा जो है यह बेमोहरी तुम्हारी है, तुम्हारा ही इशारा है, लास्ट में क्या रहेगा, लास्ट में यहाँ पर दिया गया है तुम्हारा ही इशारा है, स्टार्टिंग में रहेगा, यह बेमोहरी तुम्हारी है और तुम्हारा ही इशारा है। तो सो फाइनली आज के इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के 37 चैप्टर तक के सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर को हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। किसी भी तरह का कोई भी डाउट है या फिर कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ। आज के इस वीडियो में जो कुछ भी समझाया गया है समझ में आया है और वीडियो अच्छा लगा है तो देन लाइक एंड शेयर। आप लोग को जितना ज़्यादा हो सके लाइक करना है, लाइक तो एक ही बार किया जाता है, लाइक एक बार करें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोग को शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं तो मैं आप सभी लोगों से बार बार कहती हूँ कि मेक श्योर कि आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लिया हो, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। ठीक है, चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।